गाइस आज का ये वीडियो Operators के बारे में। आप लोग सोचते होंगे कि यार ये ऑपरेटर क्या होता है। हमारे पास जब पाँच प्लस दो is equal to सात हम लोग करते हैं तो पाँच और दो होते हैं ऑपरेंट्स, और ये जो प्लस होता है ये होता है ऑपरेटर। इसी तरह के बहुत सारे Operators हमारे पास Java प्रोग्रामिंग में होते हैं। अब आप लोग को जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लाई करना तो आता ही होगा,
लेकिन इस वीडियो में कुछ अहम चीज़ें हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। सो गाइस, ये रही चैप्टर टू की पीडीएफ जिसको मैं पुल कर रहा हूँ, और यहाँ पर ये मेरा चैप्टर टू के नोट्स जो कि बनाए मैंने वो हैं। यहाँ पर जल्दी से इंटेलिजे आइडिया को मैं यहाँ पर खोल लूँगा, और आपका अगर खुला हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, बट, uh, मैं यहाँ पर इसको जल्दी खोल रहा हूँ। और यहाँ पर जल्दी से मैं कुछ फाइल्स बनाऊँगा और उनमें अपना Java का प्रोग्राम लिखूँगा। तो फाइल्स को बनाने से पहले और Java के प्रोग्राम को लिखने से पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ बातें बताना चाहता हूँ जो कि मैंने नोट्स में भी लिखी हुई हैं, और वो बातें कुछ इस प्रकार से हैं। Operators एंड Expressions में से ऑपरेटर क्या होता है? सबसे पहले ऑपरेटर हम सबको पता है क्या होता है, हम सब ने नोइंगली या अननोइंगली ऑपरेटर ज़रूर यूज़ किया है। आपने दो नंबर को तो जोड़ा ही होगा अपनी ज़िंदगी में। ग्यारह और सात अट्ठारह होता है तो ऑपरेटर इसमें प्लस है, और ग्यारह और सात जो है उसको ऑपरेंट कहा जाता है, ठीक है। तो ये है ऑपरेटर और ऑपरेंट की कहानी। Operators are use to perform operations on variables and values. ज़रूरी नहीं है कि वो ऑपरेशन वैल्यूज़ पर ही हो, variables पर भी हो सकता है। जैसे मान लो आपका int x is equal to eight आपने लिखा है यहाँ पर, और मान लो कि आप लिखते हो x plus two, uh, is equal x plus two लिखते हो, प्रिंट करते हो x plus two को, तो आपका x plus two जो है वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप b is equal to x minus two लिखते हो तो b के अंदर x minus two assign हो जाएगा, एंड सो ऑन। अभी जो ऑपरेटर की कहानी है इसको मैं बहुत ज़्यादा नहीं घसीटूंगा, मैं, मैंने यहाँ पर बहुत जल्दी समराइज़ कर दिए हैं सारे Operators. Arithmetic operator, फिर उसके बाद comparison operator, assignment operators, logical operators और Bitwise Operators. प्राइमरीली ये सारे Operators होते हैं Java के अंदर हमारे। तो यहाँ पर जल्दी से एक फ़ाइल बनाऊंगा और उस फाइल का नाम मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ, न्यू Java क्लास कर लेता हूँ पहले, और C W H underscore chapter two है ये, और चैप्टर टू, और यहाँ पर मैं इसका नाम रख दूंगा Operators, ठीक है। और डॉट Java ये खुद ऐड कर लेता है। अब मैं यहाँ पर मेन फंक्शन एक ऐड करूँगा और जूम कर लूँगा ताकि आप लोगों को दिखाई दे। बाकी की जो फाइल्स हैं ये मैं सब बंद कर दूंगा क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मुझे ज़रूरत है इन फाइल्स की, इसको भी मिनिमाइज़ कर दूंगा। फोकस करते हैं सिर्फ इस प्रोग्राम पे। तो अगर मैं यहाँ पर int a is equal to four लिखूँ और int b is equal to six plus a कर दूँ, तो यहाँ पर अगर मैं साउट करूँगा यानी कि system dot out dot print L N करूँगा b को, तो मुझे दस मिलेगा, नो सरप्राइजेस व्हाटसोएवर, ठीक है। तो ये यहाँ पर देख लो, मैंने गलत प्रोग्राम एक्चुअली रन कर दिया। जब मैं एक नई फाइल बनाता हूँ तो मुझे राइट क्लिक करके रन करना चाहिए, और यहाँ पर आप लोग देखो कि इसने मुझे टेन प्रिंट करके दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर टेन आ गया क्योंकि छः और चार दस होते हैं। अब मैं सिक्स माइनस फोर भी कर सकता था, इसको सिक्स माइनस ए भी कर सकता था, और इसको मैं रन करूँगा तो यहाँ पर देखो बी की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई, क्योंकि सिक्स माइनस फोर टू होता है। तो इस तरह से मैं जो है आराम से अपने Operators को यूज़ कर सकता हूँ। मैं मल्टीप्लाई भी कर सकता था, सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर हो जाता ट्वेंटी फोर, और वो सब बातें तो आपको पता ही है, मैं उसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं घसीटना चाहता, टाइम इज़ वेरी वैल्यूबल। यहाँ पर मैं Assignment Operators की बात करना चाहूँगा। हमने अननोइंगली अभी यूज़ किया असाइनमेंट ऑपरेटर। इक्वल टू क्या है? इक्वल टू एक असाइनमेंट ऑपरेटर है। जब मैं कहता हूँ int b equals to six multiply by a, तो मैं यहाँ पर क्या कहता हूँ, मैं कहता हूँ कि भाई बी के अंदर सिक्स मल्टीप्लाई बाई ए की वैल्यू को रख दो, यानी कि असाइन कर दो, यानी कि सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर अगर ट्वेंटी फोर है तो बी के अंदर डाल दो, वो बी नामक कंटेनर जो है, जो बी नामक वेरिएबल बनाया उसके अंदर स्टोर कर दो। तो इसलिए यहाँ पर सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर की वैल्यू ट्वेंटी फोर हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ जाऊँगा वापस से नोट्स में, मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर Arithmetic Operators can not work with booleans, booleans पे काम नहीं करेंगे Arithmetic Operators, बाकी सब पे काम करेंगे। क्योंकि यार वन प्लस टू क्या होता है, मतलब क्या करना क्या चाह रहा है अगर कोई बंदा ही लिख रहा है वन प्लस टू या फोर मल्टीप्लाई बाई टू, तो यार मतलब उसके बाद का कोई मतलब बनता नहीं है, तो इसलिए नहीं करते हैं काम ये। अब यहाँ पर मैं एक ऑपरेटर के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि शायद किसी को ना पता हो, प्लस माइनस स्टार डिवाइड तो सबको पता है, ठीक है। यहाँ पे देखो परसेंटेज, ये जो परसेंटेज वाला ऑपरेटर है इसको देखो ध्यान से। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि मैं इसको यूज़ करके दिखाता हूँ। अगर मैं सिक्स परसेंट फोर करूँ, यानी कि सिक्स परसेंट ए करूँ, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर आप डिवाइड कर रहे हो सिक्स को फोर से, तो रिमाइंडर क्या बचेगा? इसको मॉड्यूलो ऑपरेटर बोलते हैं। और वो जो प्लस माइनस टाइम्स डिवाइड मैंने करके दिखाया वो मैं नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि आपको पता है यार वो तो सारा, ठीक है। मॉड्यूलो ऑपरेटर शायद आप लोग को ना पता हो तो टू आएगा ये, क्योंकि अगर मैं डिवाइड करूँगा सिक्स को फोर से तो फोर मल्टीप्लाई बाय वन फोर आ जाएगा और दो रिमाइंडर आ जाएगा, तो बी की वैल्यू जो है दो प्रिंट होनी चाहिए। राइट क्लिक रन करूँगा और यहाँ पे देखो दो प्रिंट आ जाना चाहिए और दो प्रिंट हो भी गया यार, ठीक है। तो ये है हमारे नोट्स जो कि बनाया मैंने। असाइनमेंट ऑपरेटर देखा हमने, Arithmetic Operator देखा। असाइनमेंट में एक चीज़ और होती है प्लस इक्वल्स टू ऑपरेटर, उसको बता देता हूँ आप लोगों को। अगर मैं यहाँ पर इसको कमेंट आउट कर दूँ और यहाँ पर लिख दूँ b plus equals to three और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ b is equal to nine और b plus equals to three, तो इसको इंट भी बना लेता हूँ। तो मैंने b को नाइन किया और कहा कि b plus equals to three, इसका मतलब यह है कि b में असाइन कर दो नाइन प्लस थ्री, यानी कि b में तीन जोड़ दो, b plus three equals b plus equals three मतलब b में तीन जोड़ दो, ठीक है। इसको रन करूँगा अभी और यहाँ पर देखो बारह आ गया, क्योंकि नौ और तीन क्या होता है, नौ और तीन बारह होता है, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग जो है इसमें एडिशन और स्टार इक्वल्स टू भी आप कर सकते हो, ये सत्ताईस हो जाएगा star equals to and so on, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे Operators हैं, बट आप लोग को इस तरह का पैटर्न दिख रहा है तो इसका मतलब b is equal to b multiply by three आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हमारे पास कंपैरिजन Operators होते हैं। कंपैरिजन Operators क्या करते हैं कि ट्रू या फॉल्स रिटर्न करते हैं। जैसे कि अगर मैं प्रिंट करूँ यहाँ पर, बी तो प्रिंट हो ही रहा है मेरा, बी के बाद अगर मैं प्रिंट करूँ six equals to equals to eight, तो ये ट्रू है या फॉल्स है? ऑब्वियसली ये फॉल्स है यार, सिक्स एट के इक्वल थोड़ी ना होता है। अब एक सिंगल इक्वल टू और डबल इक्वल टू में डिफरेंस भी समझना। सिंगल इक्वल टू होता है Assignment Operator, double equal to होता है कंपैरिजन ऑपरेटर, जो चेक करता है कि क्या छः आठ के बराबर भी है या नहीं है, तो इसलिए डबल इक्वल टू यहाँ पर यूज़ होता है। तो six equals to equals to eight मैंने किया तो फॉल्स आ गया, लेकिन क्या six equals to equals to six true या फॉल्स? ऑब्वियसली यार ट्रू, तो यहाँ पर ये ट्रू यहाँ पर आएगा प्रिंट हो गए। तो ये मेरे क्या है कंपैरिजन Operators. क्या sixty four is greater than six? Obviously yes यार, it is greater than six, तो यहाँ पर ट्रू आना चाहिए मेरे पास। देखो यहाँ पर ट्रू आ रहा है। क्या ये लेस देन सिक्स है? अगर ये यहाँ पर मैं ज़रा हटा देता हूँ इसको, मैंने क्या बना दिया है, लेस देन सिक्स मुझे लिखना था यहाँ पर, तो sixty four is not less than six, this is false, तो ये फॉल्स यहाँ पर फॉल्स में वैल्यूएट होगा। अब एक बात यहाँ पे बताना चाहता हूँ आप लोगों को, ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये हमारी इस्तेमाल होती हैं जब हम if else conditionals में जाएंगे और उनकी बात करेंगे, डिटेल में देखेंगे if else conditionals को, और हम जब बड़ी नज़दीकी से इस तरह के प्रोग्राम्स बनाएंगे जो कि यूज़र का इनपुट लेती हो और यूज़र का इनपुट लेने के साथ साथ उस पर रिएक्ट करती हो, ठीक है। तो अगर हम ऐसा कुछ करेंगे तब हम लोगों को ये कंपैरिजन ऑपरेटर बहुत काम आने वाले हैं। अभी बस इतना समझ लो, greater than, less than, greater than और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, इसका मतलब या तो लेस देन हो या इक्वल टू हो। तो इस तरह के Operators कंपैरिजन Operators कहलाते हैं, और कंपैरिजन Operators जो है हमारे वो हमने अभी देख लिए इन एक्शन, रिटर्न करते हैं ट्रू या फॉल्स, ठीक है। लॉजिकल ऑपरेटर की बात करते हैं। Logical ऑपरेटर भी यहीं से बताता हूँ आप लोगों को, ये तो मैंने कंपैरिजन Operators बता दिया। अब लॉजिकल ऑपरेटर बनाता हूँ, साउट लिखूंगा और लिखूंगा क्या 64 is greater than 5 and and 64 is greater than 8। देखो मैंने कहा ये भी और ये भी, तो ये बात सच होगी या झूठ होगी? अगर मैं कहूँ तुम अच्छे भी हो और तुम आ, मार्स में भी रहते हो, तो तुम अच्छे भी हो तो ट्रू है, लेकिन तुम मार्स में तो नहीं रहते हो ना, तो एक फॉल्स हो गई, तो ओवरऑल पूरा स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। अगर आपने दस बातें बोली और दस बातों में से आपने नौ बातें सच बोली, एक बात झूठ बोल दी, तो कोई पूछेगा कि ये इंसान सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, तो जवाब यही होगा ना, झूठ बोल रहा है। तो इसीलिए एंड जो होता है ऑपरेटर, वो जब तक सारी कंडीशंस ट्रू में वैल्यूएट नहीं होती तब तक वो ट्रू में वैल्यूएट नहीं होता है।
इस केस में दोनों कंडीशन ट्रू में वैल्यूड हो रही है, 64 is greater than 5 और 64 is greater than 8, दोनों ट्रू हैं। इसको मैं रन करूंगा, जैसे ही राइट क्लिक करके कर देता हूँ रन, राइट क्लिक करके मैं जैसे ही इसको रन करूंगा आप लोग देखो कि ये यहाँ पर ट्रू प्रिंट हो रहा है। और इसको मैं अगर कमेंट आउट कर दूँ जस्ट ताकि कन्फ्यूजन ना हो आपको कि ये कंपैरिजन वाला प्रिंट हो रहा है या फिर मेरा लॉजिकल वाला प्रिंट हो रहा है, तो यहाँ पर देखो ये ट्रू प्रिंट हो रहा है क्योंकि दोनों ही ट्रू है। अगर इन दोनों में से कोई भी एक मैं फॉल्स बना दूँ, जैसे 98 कर दूँ इसको मैं, तो ये फॉल्स है ये ट्रू है, तो दोनों को ट्रू होना पड़ेगा ना, तभी एंड ट्रू इवैल्यूएट होगा। तो यहाँ पर देखो मैं इसको रन करूँगा तो ये फॉल्स हो जाएगा। लेकिन हमारे पास एक और लॉजिकल ऑपरेटर होता है जिसका नाम है और, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक और एग्जाम्पल दूंगा आपको, और अगर मैं इसको और कर दूँ, और का मतलब होता है दोनों में से कोई एक ट्रू हो जाए। अगर दोनों में से कोई भी एक ट्रू हो जाता है तो ये ट्रू में वैल्यूएट होता है, या तो ये ट्रू हो जाए या ये ट्रू हो जाए, दोनों ट्रू हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ये भी ट्रू हो जाए ये भी ट्रू हो जाए तो ये ट्रू में वैल्यूएट हो जाएगा। तो मैं इसको यहाँ पर लॉजिकल ऑपरेटर का एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, ये ट्रू में वैल्यूएट हो जाएगा। देखो हो गया ना ये ट्रू में वैल्यूएट। तो ये होते हैं हमारे लॉजिकल ऑपरेटर। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Logical Operators, ठीक है। सेव कर दिया इस प्रोग्राम को मैंने, और ये हमारे लॉजिकल Operators मैंने यहाँ पर बना दिए हैं। अगले तरह के ऑपरेटर की बात करें तो Bitwise ऑपरेटर, और Bitwise Operators जस्ट मैंने इसलिए लिखे हैं ताकि आपको पता रहे कि Bitwise Operators क्या होते हैं। Bitwise ऑपरेटर बिट्स पे काम करते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ इंटरनेट पर टू इन बाइनरी, तो मेरे पास यहाँ पर वन ज़ीरो आ जाएगा। अब जब मैं टू में Bitwise ऑपरेटर लगाऊंगा तो वो टू को पहले वन ज़ीरो इसकी फॉर्म से देखेगा और उसके बाद इसमें ऑपरेशंस लगेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बिटवाइज ये जो एंड ऑपरेटर है ये लगा दूँ तो ये क्या करेगा, सबसे पहले इसको वन ज़ीरो में कन्वर्ट करेगा, और मान लो मैं टू को ही वन ज़ीरो में कन्वर्ट करता हूँ, फिर ये बिट बाय बिट ऑपरेट करेगा, बिट बाय बिट। जैसे कि जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को समझाता हूँ मैं, और ये मैं बता रहा हूँ आप स्किप भी कर सकते हो इस टॉपिक को, सिर्फ Bitwise ऑपरेटर को, ऑब्वियसली सारे टॉपिक्स को नहीं, बिट Bitwise Operators को। तो यहाँ पर मैं इसको ज़रा बीच में ले आता हूँ, इसको भी मैं ज़रा यहाँ पे बीच में लाना चाहता हूँ ताकि ये जो है सिमेट्रिक रहे चीज़ें। तो Bitwise ऑपरेटर जैसे मैंने कहा कि आप स्किप कर सकते हो, बट मैं बताऊंगा उन लोगों के लिए जो लोग बूलियन अलजेब्रा से बहुत ज़्यादा नाता रखते हैं। तो देखो जैसे मान लो मेरे पास वन ज़ीरो है, ठीक है, और मेरे पास एक दूसरा नंबर है जिसको मैं लिख रहा हूँ बाइनरी में वन वन, मान लो वन वन लिख रहा हूँ। तो इन दोनों को अगर मुझे एंड करना है तो वन एंड वन क्या होगा, ट्रू ट्रू का ट्रू, ज़ीरो एंड वन क्या होगा, एंड में फॉल्स हो जाता है तो फॉल्स, तो वन ज़ीरो हो जाएगा। तो मैं बिटवाइज अगर इसमें एंड लगाऊंगा वन ज़ीरो और वन वन में, जो कि टू और थ्री होते हैं, तो टू आएगा। तो मैं अगर यहाँ पर आपको साउट लगाऊं कुछ इस तरह से, मैं इसको ज़रा कमेंट आउट करता हूँ ताकि यार आपको पता तो चले यहाँ पर क्या चल रहा है।
और मैं यहाँ पर इसको ऐसे लगा देता हूँ कि भाई मैंने यहाँ पर इसको और ऑपरेटर लगाया है, ठीक है, सॉरी एंड ऑपरेटर लगाया है इसमें। तो मैं अगर यहाँ पर ऐसे कर दूँ साउट और मैं यहाँ पर लिख दूँ टू बिटवाइज एंड, यानी कि सिंगल एंड थ्री, तो ये टू आएगा, क्योंकि देखो ज़ीरो एंड वन क्या होगा, zero, one and one one होगा, वन ज़ीरो टू होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये मुझे क्या देगा, ये मुझे टू दे देगा। टू और थ्री का मैं बिटवाइज एंड करूँगा तो टू हो जाएगा। बट मैं यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ कि आप इसकी डिटेल्स में जाएँ। आपको बस पता होना चाहिए यहाँ पर कि क्या होते हैं कंपैरिजन Operators, क्या होते हैं हमारे Arithmetic Operators। मैं थोड़ा सा चीज़ों को ना स्ट्रक्चर कर देता हूँ, और क्योंकि ना मैंने इसको थोड़ा सा घिचपिच कर दिया है, तो मैं नहीं चाहता कि यार मैं कोई ऐसा काम करूँ जिससे आपको थोड़ी सी भी दिक्कत हो, ठीक है। तो Arithmetic Operators, ये Arithmetic Operators यहाँ पर बताएं, फिर उसके बाद कंपैरिजन Operators मैंने बताया, असाइनमेंट ऑपरेटर यहाँ पे बताया मैंने आपको, Assignment Operators, फिर कंपैरिजन Operators हैं, और कंपैरिजन के बाद Logical Operators हैं, और इसके बाद Bitwise ऑपरेटर भी मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया। तो मैं यहाँ पर Bitwise Operators थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड आपको लग सकते हैं, इसलिए मैं कहूँगा कि अगर आप एक बिगिनर हैं, ज़्यादा दिमाग मत लगाना Bitwise ऑपरेटर में, दिस शुड बी इनफ, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, पाँचों तरह के Operators यहाँ पर लिख दिए। ये था हमारा वन, ये था हमारा टू, ये था हमारा थ्री, ये था हमारा फोर और ये था हमारा फाइव, ठीक है। तो यहाँ पांचों तरह के Operators हमने यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे देखो मैंने क्या लिखा है, मैंने कहा है कि यार Arithmetic Operators can not work with booleans, ठीक है, बूलियंस का काम नहीं करता obviously. Percentage operator can work on floats and doubles also, ठीक है। तो इंटीजर में कैसे काम करेगा पता है भाई, चार को दो से डिवाइड किया रिमाइंडर जीरो है, फोर मॉड्यूलो टू जीरो आएगा। लेकिन अगर मैं कहूँ फोर पॉइंट वन को डिवाइड करो, मैं कुछ इस तरह से बोलूँ कि भाई फोर पॉइंट वन या फिर फोर पॉइंट एट मॉड्यूलो one point one करो, तो क्या होगा, जब आप डिवाइड करोगे 1.1 से 4.8 को तो रिमाइंडर कितना आएगा, आप ये कितने से जाएगा, चार बार चला जाएगा, 4.4 आ जाएगा। फिर आप इसको डिवाइड करोगे तो 0.4 रिमाइंडर बचेगा, 0.4 रिमाइंडर बचेगा, तो 0.4 आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो ये डेसिमल रिमाइंडर भी दे देगा। और मैं इस चीज़ को पता है कहाँ लिखूंगा, इस चीज़ को मैं ले जाके लिखूंगा यहाँ पर Arithmetic Operators के अंदर। तो इस चीज़ को मैं Arithmetic Operators के अंदर लिखूंगा, क्योंकि और मॉड्यूलो ऑपरेटर के बाद लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है। ये डेसिमल रिमाइंडर रिटर्न करता है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया काफ़ी अच्छे से कि किस तरह से सारे Operators काम करते हैं। हम आगे बढ़ेंगे, नोट्स की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। मैं यहाँ पर प्रेसिडेंस की बात करूँगा अगले वीडियो में। अगर आप लोगों ने Java ट्यूटोरियल्स अभी तक एक्सेस नहीं करी है playlist, तो यार ये playlist एक्सेस करना आपको बनता है, करना चाहिए आपको एक्सेस जल्दी से जल्दी, क्योंकि अगर आपने इसमें भी देरी करी तो फिर आपको फिर मैं कैसे बताऊँगा Java स्टार्टिंग से एंड तक। मैं चाहता हूँ कि आप एक playlist एक्सेस करो ये और इसमें सारे वीडियोज़ में डालूँ। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मैं यहाँ पे सिर्फ ये बोलना चाहता हूँ कि मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कहना चाहता लाइक कर दो, आप खुद ही यार कर दिया करो लाइक, दिल से बहुत खुशी होगी। मैं काफ़ी मेहनत डाल रहा हूँ, टाइम डाल रहा हूँ, नोट्स भी आप लोगों के लिए लिख रहा हूँ, तो एक लाइक तो बनता है। So thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.